गाइस, स्वागत है आप सबका आज की वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अप्रभावित को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो अप्रभावित को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके हम कहते हैं अनअफेक्टेड या अनइम्प्रेस्ड। क्या कहेंगे? अनअफेक्टेड या अनइम्प्रेस्ड। आइए इसके एग्जाम्पल देखते हैं। उसने कठिन परिस्थितियों से अप्रभावित रहते हुए अपने काम को पूरा किया। He completed his work unaffected by the difficult circumstances, यानी कि जिसको उस चीज़ से फ़र्क ना पड़े। आज के वीडियो में इतना ही।